Hello students, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community. और आज आप सभी स्टूडेंट्स के लिए मैं लेके आया हूं एक और वीडियो लेक्चर। आज हम बात करने वाले हैं रिलीजन यानी धर्म शब्द पे। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि हमारे Constitution का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है और हमारी कंट्री में आप किसी इंसान को किसी भी चीज से अलग कर सकते हैं लेकिन धर्म से नहीं कर सकते। इस बात की बहुत ज्यादा पॉसिबिलिटी है कि अगर हम किसी इंसान से बात करें तो हो सकता है उसका कोई पॉइंट ऑफ व्यू ना हो किसी सोशल इशू पे या किसी पॉलिटिकल इशू पे, लेकिन उसका एक धर्म को लेकर पॉइंट ऑफ व्यू जरूर होगा और 99% चांसेस हैं कि वो किसी धर्म को फॉलो भी करता होगा। इस बात की भी चांसेस 99% हैं कि वो पर्सन के जो पॉइंट ऑफ व्यूज होंगे किसी सोशल इशू को लेके या किसी पॉलिटिकल इशू को लेके, वो उसके धर्म के बेस पे ही होंगे। इसीलिए हमारी कंट्री में आप किसी इंसान को किसी भी चीज से अलग कर सकते हैं लेकिन उसके धर्म से नहीं, ये बात एकदम सही कही जाती है। आज हम बात करने वाले हैं Freedom of Religion के बारे में, जो कि Constitution of india का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है और हमारे देश का और हमारा भी एक इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसलिए इसके बारे में आज अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करेंगे और इस कॉन्सेप्ट को स्क्रैच से पढ़ के खत्म कर देंगे ताकि हमारे दिमाग में कोई भी डाउट ना रह जाए। तो आज हम पढ़ने वाले हैं Freedom of Religion के बारे में, जो कि हमारे Constitution of india के चार आर्टिकल्स के अंदर दिया हुआ है और फंडामेंटल राइट यानी कि पार्ट थ्री के अंदर ये चीज पाई जाती है। आर्टिकल 25, 26, 27 और 28 को आज हम डील करेंगे। इसके अंदर क्या-क्या लिखा हुआ है वो मैं अभी आपको नहीं बताऊंगा। वो क्यों नहीं बताऊंगा? क्योंकि हम इसको इन डेप्थ डील करने वाले हैं आगे। लेकिन आर्टिकल 25 और 26 के बारे में इतना ध्यान रखिए कि यही दो सबसे मेन आर्टिकल है। यहां पे मिलते हैं हमें चार केसेस और यहां पे मिलता है हमें एक केस। इन दोनों को अगर हम केवल रीड कर लेते हैं तो हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है। तो आज हम सिर्फ कॉन्सेप्ट को नहीं समझ रहे हैं बल्कि एग्जाम पर्सपेक्टिव से भी अपनी तैयारी को एकदम मजबूत कर रहे हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले शुरू करते हैं आर्टिकल 25 के सब क्लॉज 1 से। आपको दो सब क्लॉजेस मिलेंगे। सबसे पहले सब क्लॉज 1 को हम डील करेंगे। सब क्लॉज 1 में जो व्हाइट वाला पोर्शन है उसको छोड़ते हैं, लेकिन जो रेड वाला पोर्शन हाईलाइटेड है पहले उसको पढ़ के समझते हैं कि ये क्या कह रहा है। ये कह रहा है all persons are equally entitled to freedom of conscience and the right to freely to profess, practice and propagate religion. अब यहां पे प्रोफेस, प्रैक्टिस और प्रोपगेट को मैंने अंडरलाइन कर दिया और कंसाइंस को मैंने अंडरलाइन कर दिया। इस पूरे लाइन का अगर सेंस बनाया जाए तो सेंस ये निकलता है कि हर एक इंसान के पास ये हक है कि वो अपने रिलीजन को प्रैक्टिस कर सकता है, प्रमोट कर सकता है, उसको फॉलो कर सकता है ओपनली। इस बात का हर इंसान को क्या होता है, हक होता है। लेकिन ऊपर का जो व्हाइट वाला पोर्शन है वो बात करता है कुछ रिस्ट्रिक्शंस की, यानी कि ये काम हर इंसान कर तो सकता है, उसको Constitution के तहत अधिकार है, लेकिन ऊपर वाली लाइन जो है वो कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगा रही है जो कि मेजरली चार है। क्या है वो रिस्ट्रिक्शंस? पहला है पब्लिक ऑर्डर, जो आपको यहां पे देखने को मिलेगा, यानी कि लोक शांति के हिसाब से आपको ये काम करना है। दूसरा है मोरालिटी, मोरालिटी के ग्राउंड पे भी वो चीज गलत नहीं होनी चाहिए।
तीसरा है हेल्थ, वो पब्लिक हेल्थ भी हो सकती है और इंडिविजुअल हेल्थ भी हो सकती है कि उसके बेस पे भी ये आपका जो प्रैक्टिस है वो गलत नहीं होना चाहिए। और उसके साथ आता है other provision of part three, यानी कि ये part three of the constitution यानी कि फंडामेंटल राइट का एक इंपॉर्टेंट प्रोविजन है। तो उसके तहत अगर कोई और रिस्ट्रिक्शन पार्ट थ्री में लगाया गया है जो यहाँ पे भी रीजनेबल पाया जाता है तो वो रिस्ट्रिक्शन भी यहाँ पे एप्लीकेबल हो जाएगा। इन रिस्ट्रिक्शंस के अलावा हर इंसान के पास अधिकार है कि वो अपने जो रिलीजन है उसको प्रैक्टिस कर सकता है, प्रोफेस कर सकता है, प्रोपोगेट कर सकता है। अब आप बोलेंगे कि सर प्रोफेस, प्रैक्टिस, प्रोपोगेट ये शब्द क्या है, हमें तो नहीं पता, तो अभी समझा देते हैं। आगे की स्लाइड में हमने इन चारों शब्दों को डिकोड किया। हमें चार शब्द वहां पे देखने को मिले, प्रोफेस, प्रैक्टिस, प्रोपोगेट और फ्रीडम ऑफ कंसाइंस। अब उसको जरा समझने की कोशिश करते हैं। प्रोफेस का मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है डिक्लेयर ओपनली। डिक्लेयर ओपनली का मतलब क्या होता है कि अगर मैं किसी धर्म को फॉलो कर रहा हूं, मैं किसी रिलीजन को फॉलो कर रहा हूं, तो मेरे पास ये अधिकार है कि मैं ओपनली उसको एक्सेप्ट कर सकूं कि हां मैं इस धर्म को फॉलो करता हूं, ये मेरी प्रैक्टिसेस हैं, ये मेरा फ्रीडम है, ये मेरा अधिकार है, मुझे कोई भी इस चीज के लिए रोक नहीं सकता। इसका मतलब ये भी हो गया कि मैं अपने धर्म को जो फॉलो करता हूं, उसके जो कपड़े हैं या उसकी जो मालाएं हैं या जो भी उसके अपैरल्स हैं, मैं उनको ओपनली पहन के जा सकता हूं ताकि मैं ये शोकेस कर सकूं कि मैं इस धर्म को फॉलो करता हूं। प्रैक्टिस का मतलब बड़ा ही सिंपल है कि मतलब जो भी मेरे रिचुअल है, प्रैक्टिस है, राइट्स हैं, जैसे कि हिंदुइज्म में होता है कि आरती, तो मैं, मेरा पूरा अधिकार है कि मैं शाम के समय जाके किसी भी मंदिर में आरती कर सकूं या अपने घर पे आरती कर सकूं, या अगर किसी पब्लिक प्लेस पे कोई एक मंदिर बना हुआ है तो मैं वहां जाके आरती कर सकूं। ये मेरा फ्रीडम है, ये मेरा अधिकार है, ये इसके बारे में बात करता है। प्रोपगेट का मतलब क्या होता है? प्रोपगेट का मतलब और कुछ भी नहीं, पब्लिसाइज या स्प्रेड करना होता है। यानी कि अगर मैं किसी धर्म को फॉलो करता हूं और मैं उसको पब्लिसाइज करना चाहता हूं, मैं लोगों को उसके बारे में बताना चाहता हूं, अवेयर बनाना चाहता हूं, तो मैं ये काम कर सकता हूं, इसका अधिकार मेरे पास है। इसका बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल है, आपने देखा होगा कि अगर कोई पब्लिक गैदरिंग करके मैं ये बताऊं कि गीता के श्लोकों में क्या लिखा था, या कोई बताए कि वो कुरान में क्या लिखा था, या कोई और बताए कि गुरु ग्रंथ साहिब में क्या लिखा था, या कोई बताए कि बाइबल में क्या लिखा था, तो मैं प्रमोट और प्रोपगेट करने की कोशिश कर रहा हूं अपने रिलीजन को, और इसका मतलब भी यही होता है और इसका अधिकार आपको दिया गया है। बस आपको ध्यान क्या रखना है कि ये रिस्ट्रिक्शंस के अंडर में नहीं आना चाहिए, यानी कि पब्लिक ऑर्डर, मोरालिटी, हेल्थ और part three of the constitution के किसी और रिस्ट्रिक्शन के अंडर में नहीं आना चाहिए। अब जरा देखते हैं इसका मतलब फ्रीडम ऑफ कंसाइंस का। फ्रीडम ऑफ कंसाइंस का मतलब और कुछ भी नहीं, सिर्फ इतना है, in a freedom of an individual to mould his relationship with God in whatever means he likes. यानी कि एक इंडिविजुअल के पास ये राइट होना चाहिए कि वो जिस भी हिसाब से अपने गॉड को फॉलो करना चाहता है, अपने अंदर जो चेंजेस लाना चाहता है, या वो जिस भी तरीके से अपने लाइफ में चेंजेस ला, लाना चाहता है वो ले आए और अपने गॉड को फॉलो कर ले। लेकिन हमें याद रखना है जो रिस्ट्रिक्शन का क्लॉज हमने पढ़ा था जिसमें एक शब्द था हेल्थ, यानी कि अगर आपको ये लिखा हो कि आपको अपने गॉड को पाने के लिए चार लोगों की बलि चढ़ानी पड़ेगी, गला काटना पड़ेगा, तो वो गलत हो जाएगा क्योंकि वो उस रिस्ट्रिक्शन के अंडर में आ जाएगा। इसलिए वो रिस्ट्रिक्शंस का लगाना बहुत ज्यादा जरूरी था। तो आर्टिकल 25 सब क्लॉज 1 में हमारे पास सिर्फ इतना ही है, लेकिन हमारे पास है चार इंपॉर्टेंट केसेस जो इस आर्टिकल को बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बनाते हैं। पहला केस आता है S R Bommai versus Union of India का। इस केस में क्या कहा गया था? Secularism is the basic feature. Secularism शब्द का मतलब क्या है सर? सेकुलरिज्म शब्द का मतलब यह है कि सारे धर्म एक है, हमारे कंट्री का एक इंपॉर्टेंट फीचर है सेकुलरिज्म। स्टेट का कोई रिलीजन नहीं होता, ये सेकुलरिज्म का मतलब है। यानी कि स्टेट किसी भी धर्म को फॉलो नहीं करता और सबके लिए जो धर्म है वो बराबर है, यानी कि धर्म, सारे धर्मों को बराबर नजर से देखा जाता है। अब यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि ये जो सेकुलरिज्म है ये हमारे Constitution का एक बेसिक फीचर है, एक अभिन्न अंग है, इसको आप अमेंड या बदल नहीं सकते हैं। उसके साथ ही साथ in matters of religion the state is neutral and treats every religion equally. जो मैटर्स हैं, जितने भी स्टेट के मैटर्स हैं, उसमें जो रिलीजन शब्द है उसको वो कैसे डील कर रहा है, न्यूट्रली डील कर रहा है, यानी कि स्टेट का कोई भी धर्म नहीं है। इसके बाद हमारे पास केस आता है Aruna Roy versus Union of India का। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि study of religion in school is not against secular philosophy of the constitution. स्कूलों में रिलीजन के बारे में पढ़ना या पढ़ाना सेकुलर फिलोसफी के अगेंस्ट नहीं है, यानी कि धर्म जो है वो स्कूलों में भी पढ़ाया बताया जा सकता है। और उसके साथ ही साथ एक और बड़ा अच्छा ओपिनियन दिया उन्होंने कि secularism is susceptible to positive meaning that is developing understanding and respect towards other religion. और उन्होंने बोला कि ये जो आपको पढ़ाया जा रहा है, ये जो आपको सेकुलरिज्म के बारे में बताया जा रहा है, तो सेकुलरिज्म का मतलब सिर्फ इतना ही नहीं है कि सब धर्मों को समान अंतर से देख लिया। अगर किसी को पढ़ाया जा रहा है एक धर्म के बारे में तो उसको इस कॉन्टेक्स्ट में देखा जाएगा कि वो धर्म के बारे में पढ़ाने का मतलब सिर्फ इतना है कि उस पर्सन को राइट दिया जा रहा है किस चीज का, कि वो दूसरे धर्मों को भी समझ सके और उनको, उनके बारे में अपनी अंडरस्टैंडिंग को डेवलप कर सके। इसके बाद हमारे पास आते हैं दो और केसेस। ये दो केसेस किसके बारे में है? पहला केस है Ismail Faruqui versus Union of India 1994 का, बड़ा इंपॉर्टेंट केस, सब लोगों ने इसके बारे में सुन रखा है। इन्होंने क्या बोला गया था? Supreme Court held that offer of prayer और worship is a religious practice but offering at every location where such prayer can be offered would not be an essential religious practice. Supreme Court ने बोला कि ये बात सच है कि ये आपका बेसिक ह्यूमन राइट है, ये आपका हक है, आपका अधिकार है, फंडामेंटल राइट है कि आप अपने रिलीजन को जैसे चाहें जहां चाहें प्रैक्टिस कर सकते हैं, लेकिन हर एक पब्लिक प्लेस, हर एक जगह पे जहां पे आप प्रैक्टिस कर सकते हैं अपने रिलीजियस अफेयर को, वहां प्रैक्टिस करना सेकुलरिज्म के अंडर में नहीं आता है। इसके साथ ही साथ हमारे पास एक और केस है in Church of God Full Gospel of India versus K K R M C Welfare Association. काफी लंबा नाम, लेकिन आपको अगर इसको याद रखना है तो आप चर्च ऑफ फुल गॉस्पेल के बारे में याद रख सकते हैं, आपको आसानी से याद हो जाएगा। Supreme Court held that no person can be allowed to create noise pollution. ये नॉइस पॉल्यूशन के बारे में बात कर रहा है कि किसी को भी अपने प्रोफेशन को प्रैक्टिस करते वक्त, यानी अपने रिलीजियस प्रोफेशन को प्रैक्टिस करते वक्त नॉइस पॉल्यूशन का हक नहीं होता है। जैसा हम आमतौर पर देखते हैं कि जब कभी भी कोई रिलीजियस प्रैक्टिस होती है तो लाउड स्पीकर्स लगा के उनके बारे में उनको प्रैक्टिस किया जाता है। तो उसके बारे में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि उससे नॉइस पॉल्यूशन नहीं होना चाहिए, कर सकते हैं आप, लेकिन इतना ज्यादा भी नहीं कि लोगों को तकलीफ होने लग जाए उससे। चलिए आगे बढ़ते हैं। 25 सब क्लॉज 1 खत्म हुआ, अब हमारे पास आता है 25 सब क्लॉज 2। ये बात करता है provide that state can make law for regulating and restricting economic, financial, political and other secular activities associated with religious practice and also for social welfare and reform or throwing open of Hindu religious institutions of public character to all classes and sections of Hindus. ये कुछ भी नहीं कह रहा है, ये सिर्फ इतना कह रहा है कि जो सरकार है यानी कि जो स्टेट है वो क्या कर सकता है, वो लॉ बना सकता है। किसके लिए बना सकता है? रेगुलेट करने के लिए कि जो रिलीजियस प्रैक्टिस हमारे यहाँ पे चल रही है वो किस तरह चल सकती है। 25 सब क्लॉज 2 में हमारे पास ऐसा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट आता है आर्टिकल 26 में। 26 को एक बार जरा डील करके देखते हैं कि ये किसके बारे में बात कर रहा है। ये कह रहा है that subject to public order, morality and health. फिर से क्या लग गए, एक्सेप्शन लग गए यहां पे। Every religious denomination of any section there shall have the right. अब ये क्या कह रहा है, एक शब्द यहां पे आया डिनोमिनेशन। डिनोमिनेशन शब्द का मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि एक ग्रुप ऑफ पीपल, एक इंडिविजुअल या ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल ने क्या किया, एक धर्म के अंडर में एक और छोटा सा ग्रुप बनाया जो कि किसी और प्रैक्टिस को फॉलो करता था, किसी स्पेसिफिक प्रैक्टिस को फॉलो करता था, उसको डिनोमिनेशन कहते हैं। यानी कि एक बड़ी बॉडी के अंदर एक छोटी बॉडी काम कर रही है। तो ये क्या कह रहा है, ये काम हो सकता है और उनके पास अधिकार होगा किन किन चीज का, to establish and maintain institutions for religious and charitable purposes. यानी कि वो क्या कर सकते हैं, ऐसे इंस्टीट्यूशन की स्थापना कर सकते हैं और उनको मेंटेन कर सकते हैं जो कि क्या हो, आपके धार्मिक हो, यानी कि किसी धर्म से एसोसिएटेड इंस्टीट्यूशन की स्थापना करी जा सकती है। दूसरा क्या कह रहा है, to manage its own affairs in matters of religion, धर्म के मैटर पे वो अपने अफेयर्स को खुद ही मैनेज कर सकते हैं। उसके बाद क्या कह रहा है, to own and acquire movable and immovable property, वो इस, उस इंस्टीट्यूशन के नाम पे, इंडिविजुअल तो कर ही सकता है हमारी कंट्री में, जो इंस्टीट्यूशन जो ग्रुप उन लोगों ने बनाया है उस ग्रुप के बेस पे भी वो क्या कर सकते हैं, मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टी को ओन कर सकते हैं, खरीद सकते हैं उसके नाम पे। To administer such property in accordance with law, और उसके बाद जो प्रॉपर्टी उन्होंने एक्वायर करी है, जिस भी प्रॉपर्टी को वो ओन करते हैं, उस प्रॉपर्टी को लॉ के हिसाब से एडमिनिस्टर भी कर सकते हैं उस इंस्टीट्यूशन के नाम पे, वो जो डिनोमिनेशन है उसके नाम पे। आगे बढ़ते हैं, इस पे हमारे पास एक केस आता है SP Mittal versus Union of India का। ये हमारा पांचवा केस है आज का। Supreme Court held that religious denomination must satisfy the following requirements. इसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि इन तीन कंडीशंस को अपलिफ्ट करना पड़ेगा, इन तीन कंडीशंस को फुलफिल करना पड़ेगा किसी भी रिलीजियस डिनोमिनेशन को। क्या क्या है ये conditions? It must be a collection of individuals who have a system of beliefs which they regard as conducive to their spiritual wellbeing. वो क्या होना चाहिए? कलेक्शन ऑफ इंडिविजुअल होना चाहिए, सबका कॉमन गोल होना चाहिए, और वो किस लिए होना चाहिए कि to their spiritual wellbeing which they regard, यानी कि उनका जो स्पिरिचुअल वेलबींग है, मतलब पहली बात positive side of the spirituality की तरफ होना चाहिए, नेगेटिव साइड पे नहीं होना चाहिए, वेलबींग की तरफ होना चाहिए और वो कॉमन स्पिरिचुअल कनेक्ट के साथ जुड़े हुए होने चाहिए। उसके बाद क्या आता है, इस it must have a common organisation, organisation जो है वो कॉमन होनी चाहिए, उनके रूट्स अलग नहीं होने चाहिए। और उसके बाद it must be designated by a distinctive name, उनका जो नाम है वो डिस्टिंक्टिव नेम होना चाहिए, कोई कॉमन नाम यानी किसी और आप जो है ग्रुप का या बॉडी का नाम उठा के अपने में नहीं लगा सकते हैं। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। ये वाला कॉन्सेप्ट तो क्लियर हो गया है। अब हमारे पास आता है आर्टिकल 27 और 28, दोनों को हम केवल एक पैराग्राफ में पढ़ेंगे और हम कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेंगे कि आर्टिकल 27 और 28 क्या कहता है। 27 कहता है freedom as to payment of taxes for promotion of any particular religion. वो क्या कह रहा है, no person shall be liable to pay any taxes, यानी कि इस बात को ध्यान रखिएगा, टैक्स को ना पे करने की बात करी गई है आर्टिकल 27 में। क्या कह रहा है एक बार पढ़ते हैं। Provides that no person shall be compelled to pay taxes the proceeds of which are specifically appropriated In payment of expenses for the promotion और maintenance of any particular religion और रिलीजियस डिनोमिनेशन। वो क्या कह रहा है? वो सिर्फ इतना कह रहा है कि कोई भी पर्सन टैक्स पे करने के लिए लाइबल नहीं होगा उस केस में जो कि प्रोसीड्स, यानी कि जो पैसा उसने लिया है या जो पैसा उसको मिला है किससे, जो ये आपका रिलीजियस डिनोमिनेशन था या जो maintenance of any particular religion की धर्म को मेंटेन करने के लिए, धर्म से जुड़े हुए कोई ऐसा पैसा जो आया है उसके लिए उसको टैक्स देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। No person shall be compelled to pay taxes, उसके ऊपर कोई भी बांध नहीं लगाया जाएगा, उसको बाध्य नहीं किया जाएगा कि आपको पे करना ही पड़ेगा। इसके बाद आता है हमारे पास आर्टिकल 28, जिसमें तीन सब क्लॉजेस है। तीनों सब क्लॉजेस को एक एक पैराग्राफ में पढ़ेंगे तो तुरंत हमें बात क्लियर हो जाएगी। ये किसके बारे में बात करता है? Freedom as to attendance at a religious instruction और religious worship in certain education institute. क्या कह रहा है ये? 28 सब क्लॉज 1 हमें क्या बता रहा है? Provides that no religion instruction shall be provided in, in, in any educational institution wholly maintained out of state fund. ये क्या कह रहा है? ये सिर्फ इतना कह रहा है कि कोई भी किसी भी प्रकार का रिलीजियस इंस्ट्रक्शन नहीं दिया जाएगा किसी ऐसे इंस्टीट्यूशन में जो कि कंप्लीटली स्टेट फंड पे चल रहा है, यानी कि जो कंप्लीटली सरकार के द्वारा चलाए गए, अ, इंस्टीट्यूशन है, मान लीजिए सरकारी स्कूल, जवाहर नवोदय विद्यालय, वहां पे इस तरह का कोई रिलीजियस इंस्ट्रक्शन नहीं दिया जाएगा, क्योंकि स्टेट क्या होता है, आपका न्यूट्रल होता है, वो सेक्युलर होता है, तो वहां पे किसी एक पर्टिकुलर रिलीजन के बारे में बात करना गलत हो जाएगा इसलिए। उसके बाद आता है आर्टिकल 28 सब क्लॉज 2, ये कहता है provides that clause 1 shall not apply to any educational institute which is administered by the state but it has been established by any endowment और ट्रस्ट। ये क्या कह रहा है कि ये चीज एप्लीकेबल है सरकारी इंस्टीट्यूट पे, लेकिन ये उन इंस्टीट्यूट पे एप्लीकेबल नहीं है जो चलाया तो सरकार के द्वारा जा रहा है, लेकिन ओरिजिनली ये था किसका, ये किसी ट्रस्ट का था या ये किसी स्पेसिफिक ग्रुप का था जो किसी स्पेसिफिक रिलीजन को फॉलो करते थे। इसका एग्जाम्पल क्या है, ये जो स्कूल्स होते हैं कुछ कुछ, जैसे क्रिश्चियन स्कूल्स कुछ होते हैं जिनको गवर्नमेंट एक्वायर कर लेती है, वो ओरिजिनली किनका है, क्रिश्चियन कम्युनिटी का है, जिसको गवर्नमेंट ने स्पॉन्सर करना शुरू कर दिया, तो उस केस में यहां पे ये चीज एप्लीकेबल नहीं होगी। और उसके बाद आता है हमारे पास Article 28 sub clause 3 provides that no person shall be re- required to take part in any religious instruction or in any educational institution recognized by state or receiving aid out of state funds unless such person has his guardian in case of person is minor has given his consent. ये बड़ी ही मामूली सी बात कर रहा है, ये किसी माइनर के बारे में बात कर रहा है। एक बार आप इसको पढ़ेंगे तो आप तुरंत समझ जाएंगे that no person shall be required to take part in any religious instruction in any educational institute. किसी भी पर्सन को क्या है, उस ऐसे किसी इंस्टीट्यूट में पार्टिसिपेट करने की जरूरत नहीं है। कब नहीं है, जो कि आपका स्टेट के द्वारा रिकॉग्नाइज किया गया हो, receiving aid out of state fund unless such person is guardian, जब तक कि वो पर्सन जो है गार्जियन ना हो किसी माइनर का और उसको कंसेंट ना मिल गया हो अपने गार्जियन का, उसके बारे में बात कर रहा है। इसमें कुछ भी ऐसा स्पेशल नहीं है। हमारे लिए जो पढ़ने के लिए इंपॉर्टेंट था वो था आर्टिकल 25, 26, क्योंकि उसमें हमने टोटल 5 केसेस को डील किया और मेजर कॉन्सेप्ट को वहीं पे ब्रेक डाउन किया, क्योंकि रूलिंग्स भी थी उसमें और कॉन्सेप्ट भी था। 27 और 28 एक अंडरस्टैंडिंग के लिए जरूरी है, तो इसलिए हम उसको पढ़ते हैं। ये 25, 26, 27 और 28 ये चार आर्टिकल्स हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं जो कि freedom of religion के बारे में बात करते हैं Indian constitution के। आई होप ये वीडियो लेक्चर आपके लिए हेल्पफुल रहा हो। अगर ये वीडियो लेक्चर आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और उसके साथ ही साथ आपको अगर किसी और कॉन्सेप्ट को समझने में दिक्कत हो रही है तो आप हमें नीचे कमेंट्स में बता सकते हैं, तो हम उसके बारे में पूरी कोशिश करेंगे कि एक नया वीडियो लेके आए। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ अगले दिन, तब तक के लिए all the very best and have a very good day.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।